कक्षा तीसरी, विषय हिंदी, तीसरी इकाई, पाठ आठ, मेरा राज्य। महाराष्ट्र के इतिहास बहुत ही पुराना है बच्चों। पर्यटन की दृष्टि से महाराष्ट्र संपन्न राज्य है। राज्य है जहाँ के सैकड़ों गुफाएँ तथा उनमें की गई वास्तुशिल्प पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बिंदु है बच्चों। मुंबई प्रमुख पर्यटन स्थल है जहाँ पर फ़िल्म उद्योग, Gateway of India, Marine Drive, Juhu beach, Mani Bhavan तथा सिद्धिविनायक भ्रमण योग्य स्थल है। इसके अलावा पुणे शहर में भी कई दर्शनीय स्थल है। महाराष्ट्र भारत का एकमात्र वह राज्य है जहाँ दो शहरों, मुंबई तथा पुणे में मेट्रो संचालित है बच्चों। आप इस, आप सभी ने मेट्रो से यात्रा ज़रूर की होगी, है ना बच्चों? राज्य की संस्कृति की झलक यहाँ के लोक नृत्य में भी देखी जा सकती है बच्चों। महाराष्ट्र में हिंदू जनसंख्या अधिक है। राज्य के प्रमुख त्योहार जैसे कि गणेश चतुर्थी बड़े धूमधाम से मनाई जाती है। इसके अलावा होली, दीपावली, दशहरा, ईद, क्रिसमस तथा गुड़ी पाड़वा, नारली पूर्णिमा तथा महाशिवरात्रि पर्व राज्य का संस्कृति में विशेष महत्व है। इनके अलावा महाराष्ट्र के औरंगाबाद का अजंता अलोरा महोत्सव तथा एलिफेंटा महोत्सव विश्व प्रसिद्ध है बच्चों। मेरा राज्य महाराष्ट्र है। मुंबई में मेट्रो ट्रेन दौड़ती है। बच्चों, आप सभी ने ज़रूर देखा होगा कि मुंबई में मेट्रो ट्रेन दौड़ती है। मेट्रो ट्रेन की सहायता से हम एक जगह से दूसरी जगह पर यात्रा कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में हम एक जगह से दूसरी जगह पहुँच सकते हैं। तो ये जो मेट्रो ट्रेन की सुविधा है, ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है बच्चों।
मुंबई सर्वधर्म समभाव का द्योतक है। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि हम सब अलग अलग जाति के लोग एकजुट होकर हमेशा रहते हैं। हम सभी एकता से रहते हैं। जैसे हम सभी एक साथ हर त्यौहार मनाते हैं, अगर वो होली है, अगर वो क्रिसमस है या फिर ईद है, तो हम सभी एकजुट होकर एकता से सारे त्यौहार मनाते हैं। हम किसी में कोई भी भेदभाव नहीं करते और हमें कभी भी किसी भी जगह कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। हम सभी को एकजुट होकर एक साथ मिलकर ही रहना चाहिए, क्योंकि बच्चों, एकता में बहुत बल होता है और एकत्र रहना बहुत ही अच्छा भी होता है। तो बच्चों, हम सभी को एक साथ एकजुट होकर ज़रूर रहना चाहिए। सह्याद्री पर्वत की श्रृंखलाएं फैली है। बच्चों, ये जो सह्याद्री पर्वत है, इसकी जो श्रृंखलाएं है वो बहुत जगह पर फैली हुई है। मुंबई में डिब्बे वाले बहुत ही प्रसिद्ध है बच्चों। आप जानते होंगे, जो लोग घर से टिफ़िन नहीं ला पाते या फिर किसी कारणवश उन्हें घर से डिब्बा नहीं मिल पाता, वहाँ पर कोई खाना बनाने वाला नहीं होता, उन सभी के लिए ये डिब्बे वाले बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं, क्योंकि ये डिब्बे वाले समय पर अपना डिब्बा पहुंचाते हैं। और ये जो डिब्बे वाले हैं वो बहुत ही पुण्य का काम कर रहे हैं बच्चों। तो इन डिब्बे वालों को मेरा सलाम, क्योंकि ये जो भी कठिनाई हो वो सारी कठिनाई पार करके अपने डिब्बे समय पर पहुंचाते हैं। वो अपने कार्य के प्रति बहुत ही तत्पर है और अपना कार्य सफलतापूर्वक भी पूरा करते हैं बच्चों। तो हमें इनसे ज़रूर सीखना चाहिए कि हम कोई भी कार्य क्यों ना करें, उसे हमें अच्छी तरह पूरा करना बहुत ही ज़रूरी है और हमें अपना हर काम मन लगाकर करना चाहिए। महाराष्ट्र में अनेक पर्यटन स्थल हैं। बच्चों, कितने सारे पर्यटन स्थल दिख रहे हैं, है ना, जहाँ पर हम घूमने जा सकते हैं। भाषण संभाषण, पहचानो और बोलो। पहला चित्र टॉर्च, दूसरा चित्र ब्रश, तीसरा चित्र ट्रैक्टर। आपको आज का पाठ मनोरम लगा होगा। धन्यवाद।